So hello everyone, welcome back to my new video. Friends, आज का हमारा टॉपिक है सामाजिक संरचना। आज के हमारे इस वीडियो में हम सामाजिक संरचना के अर्थ एवं इसकी परिभाषाओं के विषय में जानेंगे। यह समाजशास्त्र का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन समाजशास्त्र के क्वेश्चन पेपर में ज़रूर पूछा जाता है, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्लेट कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी तरीके बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं सामाजिक संरचना के विषय में। सामाजिक संरचना समाजशास्त्र की बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है। शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से अगर देखा जाए तो संरचना शब्द लैटिन भाषा के स्ट्रक्चर शब्द से बना हुआ है, जिसका मतलब है निर्माण करना। सत्रहवीं शताब्दी तक तो इस शब्द का अर्थ स्थापत्य कला से जोड़ा जाता था, लेकिन इसके बाद संरचना शब्द का प्रयोग शरीर रचना विज्ञान तथा व्याकरण विषय में भी हुआ। इस शब्द के माध्यम से संपूर्णता का पता चलता है, जिसमें अलग-अलग भाग परस्पर एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। समाजशास्त्र में सामाजिक संरचना की अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले हर्बर्ट स्पेंसर ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ सोशलॉजी में किया था। हर्बर्ट स्पेंसर के अलावा दुर्खीम ने भी अपनी पुस्तक the rules of sociological method में इस अवधारणा का प्रयोग किया है, लेकिन दोनों ही विचारकों ने सामाजिक संरचना की सुस्पष्ट व्याख्या नहीं की है। सामाजिक संरचना का जन्म इसी मान्यता के आधार पर हुआ है कि मानव समाज भी मानव शरीर की ही तरह एक सावयव है, एक जीव है, जिसके विभिन्न अंशों या फिर पक्षों में उनके प्रकार्यों के कारण संगठन स्थापित रहता है। जिस तरह से मानव शरीर की संरचना होती है, मानव शरीर के विभिन्न अंग जैसे कि हाथ, पैर, पेट, नाक, कान, इन सभी से मिलकर मानव शरीर का निर्माण होता है। ठीक उसी तरह से सामाजिक संरचना का अभिप्राय भी यहाँ पर समाज की इकाइयों की क्रमबद्धता से होता है। सामाजिक इकाइयाँ जैसे कि समूह, समितियाँ, संस्थाएँ, परिवार, सामाजिक प्रतिमान इत्यादि, इन सब की क्रमबद्धता को ही सामाजिक संरचना कहा जाता है। सरल शब्दों में कहें तो यहाँ पर समाज की तुलना मानव शरीर के साथ की गई है। जिस तरीके से मानव शरीर के हाथ, पैर, मुंह, नाक, कान, पेट ये सब होते हैं और मानव शरीर के ये अलग-अलग पार्ट सभी अपना अपना काम करते हुए मानव शरीर को व्यवस्थित रखते हैं। ठीक उसी तरह से समाज की अलग-अलग इकाइयाँ अपने अपने स्तर पर अपना अपना काम करते हुए समाज को व्यवस्थित रखने में सहायक सिद्ध होती हैं। इन इकाइयों की क्रमबद्धता को ही सामाजिक संरचना कहा जाता है। इकाइयों का ऐसा प्रतिमानित संबंध जो कि अपेक्षाकृत स्थिर होता है, वही संरचना कहलाता है। हम हमारे चारों ओर की वस्तुओं की संरचना को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर आप एक मकान की संरचना को ही देखें, जिसकी संरचना ईंट, चूना, सीमेंट इन सभी चीज़ों को मिलाकर के की गई है। अगर जिन चीज़ों का प्रयोग करके मकान को बनाया गया है, उन चीज़ों को मतलब ईंट, चूना, सीमेंट इन सभी को अलग अलग कर दिया जाए तो जो संरचना बनकर तैयार हुई है, जो आपका ये मकान बनकर तैयार हुआ है, वो नष्ट हो जाएगा, वो ढह जाएगा। जिस तरह अलग अलग चीज़ों ने मिलकर एक मकान का स्ट्रक्चर तैयार किया, ठीक उसी तरह समाज की अलग अलग इकाइयों ने मिलकर समाज का स्ट्रक्चर तैयार किया है, समाज को व्यवस्थित बनाए रखा है। दुर्खीम सामाजिक तथ्यों के इसी कुल योग को ही सामाजिक संरचना मानते हैं। सामाजिक संरचना को परिभाषित करते हुए टॉलकॉट पार्सन्स कहते हैं कि सामाजिक संरचना वह शब्द है जिसका उपयोग परस्पर संबंधित संस्थाओं, अभिकरणों, सामाजिक प्रतिमानों और समूह में प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा ग्रहण की जाने वाली स्थितियों और भूमिकाओं की विशिष्ट व्यवस्था के लिए किया जाता है। वहीं कार्ल मैनहीम सामाजिक संरचना को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि सामाजिक संरचना अंतक्रियात्मक सामाजिक शक्तियों का जाल है, जिसके द्वारा विभिन्न प्रकार के निरीक्षणों व चिंतन की पद्धतियों का विकास होता है। मैकाइवर एवं पेज सामाजिक संरचना को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि समूहों के विभिन्न प्रकारों से मिलकर ही सामाजिक संरचना के जटिल प्रतिमान का निर्माण होता है। निष्कर्ष रूप से हम यह कह सकते हैं कि सामाजिक संरचना का अर्थ यहाँ पर उस व्यवस्था से लगाया गया है, जिस व्यवस्था में यह संरचना के विभिन्न तत्व एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तत्वों के व्यवस्थित संगठन को ही संरचना कहा जाता है।